अक्सर लोग जो मेरे पास वेट लूज़ करने के लिए आते हैं या जो diabetic हैं या जो कीटो डाइट फॉलो कर रहे हैं, मुझसे पूछते हैं चावल हम कब खा सकते हैं और कौन से चावल खा सकते हैं, चावलों का पानी उतार के खा सकते हैं या नहीं खा सकते। तो आज मैंने थोड़ी सी इंटरनेट के ऊपर रिसर्च की और जो मालूमात मुझे मिली है ना, उससे मैं खुद बहुत हैरान हुई। और आप भी ये वीडियो एंड तक देखें क्योंकि ये वीडियो आपको इंटरनेट पे कहीं और नहीं मिलेगी। और चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि आइंदा इस तरह की वीडियोज़ आप मिस ही ना करें।
अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Healing Hijama Clinic से मैं dr asma महमूद। और glycemic index बेसिकली एक मेजरमेंट है जो ये दिखाती है कि कोई भी खाना जब आप खाएंगे तो वो आपकी बॉडी के अंदर जाके आपका शुगर लेवल कितना ज़्यादा करेगा। जो लोग भी diabetic हैं या कीटो डाइट कर रहे हैं उनको यूजुअली वो चीज़ें देते हैं जिनका glycemic index कम हो।
बहरहाल ये आप देख सकते हैं गूगल के ऊपर मैंने लिखा glycemic index of white rice, सफ़ेद चावल जिसकी हम बिरयानी वगैरह बनाते हैं, इसका जी 72 है, ठीक है। इसी तरह मैंने देखा कि Brown rice का जो है वो कितना है glycemic index, तो जी Brown rice का है 50। 50 का मतलब ये है कि अगर आप एक दो नवाले ज़्यादा खा लेंगे Brown rice के तो बात वही हो जाती है, शुगर उतना ही रेज़ हो जाएगा। दूसरे नंबर के ऊपर Brown rice के अंदर ना आर्सेनिक जो होता है ना वो बहुत ज़्यादा होता है। आर्सेनिक सेहत के लिए अच्छी चीज़ नहीं है, इसलिए मैं यूजुअली पेशेंट्स को नहीं कहती कि वो Brown rice खाएं, ठीक है। Basmati rice जो है इसका glycemic index जो है ये 50 से 60 के दरमियान होता है, डिपेंडिंग ऑन कि कौन सी किस्म का Basmati rice आप ले रहे हैं।
इसके अलावा आजकल मार्केट में diabetic rice या लो शुगर राइस के नाम से sona masori और RnR rice जो है वो बेची जा रही है। इसका glycemic index भी 51 है।
इसके मुकाबले में सेला चावल आराम से आपको मिल जाते हैं, इसका 38 है। क्यों? क्योंकि सेला बेसिकली parboiled rice है। अगर आप कहीं पे भी हैं और आपको parboiled rice मिलती है ना तो वो ले लें, उसका glycemic index तमाम चावलों की निस्बत कम होता है। Parboiled rice बेसिकली ये होता है कि जब चावल छिलके के अंदर ही होता है ना तो उसको ये लोग स्टीम देते हैं और तकरीबन आप समझें थोड़ा सा कुक हो जाता है, तो ये होता है इसका glycemic index जो है ना वो कम हो जाता है। पार बॉइल्ड का ये तरीका जो मैंने बताया ना, ये, ये नहीं है कि आप चावल उबाल के पानी निकालेंगे तो उसका जी शुगर कम हो जाएगी, ये कुछ नहीं होता। ये बेसिकली जब भी चावल जो धान छिलके के अंदर होता है ना उसको स्टीम करते हैं तब उसको parboiled rice कहते हैं। और इसीलिए जो parboiled rice होता है ना सेला चावल, उनका रंग भी थोड़ा येलो होता है, वो छिलके की वजह से जो अंदर उबालते हैं ना। बहरहाल ये coconut flour का अगर आप glycemic index देखें ना ये 51 है, ठीक है। ये समझ लें कि आप बा-, Basmati rice जितना ही है।
और
ये जो बादाम का आटा है ये जो सही कीटो फ्रेंडली है जो डायबिटिक्स को लेना चाहिए ये 1 है, ठीक है। लेकिन ये है कि almond flour यानी बादाम का आटा महंगा होता है क्योंकि जाहिर सी बात है बादाम से बना हुआ है, तो ये कि इसकी निस्बत अगर आप बीज देखें जैसे flaxseeds है, अलसी का आटा है, अलसी का बीज आप पीस लें और वो अलसी का आटा बन जाता है, उसका glycemic
index है ही नहीं क्योंकि उसमें शुगर ही नहीं होती।
इसी तरह sunflower seeds हैं, जो sunflower seeds आराम से आपको मिल जाते हैं। कुछ दिन पहले मैंने इसका ब्रेड भी बनाना सीखा, इंतहाई मज़ेदार बनता है। ये वो आटे हैं जो सस्ते भी हैं और आपको इजीली अवेलेबल भी हैं और इनका glycemic index भी कम है, तो हम वही क्यों नहीं यूज़ कर लेते। अब besan को देख लें, besan का glycemic index 10 है, ठीक है ना। अब ये अब क्यों हम coconut flour महंगा वाला लें, तो इसलिए अब आपने एक काम करना है, एक तो चैनल सब्सक्राइब कर लें, ये वीडियो सब उन लोगों के साथ शेयर कर दें जो diabetic हैं या कीटो डाइट फॉलो कर रहे हैं, ठीक है, ताकि वो महंगे महंगे आटो लेने की बजाय ये वाला आटा लें जो कि उनकी सेहत के लिए मुफीद भी है, अच्छा भी है।
और
और अगर कभी वो रोटी या चावल खाना चाहें तो ये मुनासिब मिकदार में खा सकते हैं।
और।
और नीचे कमेंट्स में मुझे बताएं आपको ये बातें पहले पता थी कि नहीं पता थी, किसी डॉक्टर ने आपको बताया या नहीं बताया, ठीक है। ये मैं आपको ये नहीं कह रही सारे diabetic जो हैं वो Sella rice खाना शुरू कर दें और besan की टिक्कियाँ खानी शुरू कर दें, लेकिन ये वो चीज़ें जो लोग glycemic हैं और आप मुनासिब मिकदार में खा सकते हैं। तो नीचे कमेंट्स में आपने मुझे अपना फीडबैक ज़रूर देना है, ठीक है। अपना ख्याल रखिएगा, आइंदा मुलाकात होती है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।